muli ki sabji बनाने का ये तरीका देख आप भी बोलेंगे, ये तरीका पहले क्यों नहीं बताया? जो लोग muli नहीं खाते हैं, वो भी इसे मज़े से खाएँगे, बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनकर तैयार होती है। तो हेलो दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। इस रेसिपी को बनाने के लिए हमने दो muli ली हैं और इन्हें अच्छे से बारीक वाले ग्रेटर से इन्हें कद्दूकस कर लिया है। अब इन्हें हम डालेंगे इसमें पानी। muli को अच्छे से धोकर कद्दूकस कर लेना है और इसमें हमें इनके पत्तों का इस्तेमाल नहीं करना है। अब इसमें डाल दिया हमने एक चम्मच के जितना नमक और muli में अच्छे से मिला देंगे। इससे ये muli जो अपना पानी है वो बहुत अच्छे से छोड़ देगी। अगर हम इसमें पानी नहीं निकालेंगे तो बहुत गीला हो जाएगा, इसीलिए हमें इसका पानी निकालना बहुत ज़रूरी है क्योंकि muli में बहुत ज़्यादा पानी होता है। तो इस तरीके से हाथों नमक मिलाकर और हाथों से इस तरीके से निचोड़ कर इसका सारा पानी निकाल देंगे। और इस तरीके से हमने muli का पूरा पानी निकाल दिया है और लगभग इसमें दो muli में छोटे कप के जितना पानी निकला है। तो इस पानी को फेंकिएगा नहीं, अगर आप पराठा बना रहे हैं या फिर सब्जी में इसको इस्तेमाल कर लीजिएगा। अब muli से पानी निकालने के बाद इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, बिल्कुल थोड़ा सा हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और ब्लैक पेपर पाउडर। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा इस muli में, तो ज़रूर से डालिएगा काली मिर्च का पाउडर। अब इसमें डालेंगे चार चम्मच के जितना बेसन। इसमें हमें बहुत ज़्यादा बेसन नहीं यूज़ करना है, बस इतना यूज़ करना है कि इसमें अच्छे से बाइंडिंग आ जाए। तो तीन से चार चम्मच के करीब हमने इसमें बेसन यूज़ किया है। एक चम्मच के करीब इसमें डाल देंगे कोई भी कुकिंग ऑयल। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच के जितना ज़ीरा और एक चम्मच जितना डालेंगे अजवाइन। अजवाइन का टेस्ट muli में बहुत अच्छा आता है। आप सारी चीज़ों को हाथों से अच्छे से मिला लेंगे और इसका एक मिक्सचर जैसा बनाकर तैयार कर लेंगे। ध्यान रखिएगा, इसमें हमें पानी बिल्कुल भी नहीं यूज़ करना है। जो muli का मॉइस्चर है इसी से हमें इसको बाइंड करना है इस तरीके से। तो ये मिक्सचर बनकर तैयार है। इधर कढ़ाई में हमने तेल को गर्म किया है, तेल बढ़िया से गर्म हो गया। अब इसमें डालेंगे आधा चम्मच अजवाइन। अजवाइन जब अच्छे से चटकने लगे तब इसमें डालेंगे आधा चम्मच ज़ीरा। अब यहाँ पे हमने एक कटा हुआ प्याज लिया है। जो लोग प्याज नहीं खाते वो स्किप कर दीजिएगा पूरी तरह से। प्याज को अच्छे से हमने कट कर लिया बारीक। अब इसमें डाल देंगे और प्याज को बढ़िया से भूनेंगे। प्याज अच्छे से भुन जाए बढ़िया से, इसका कलर चेंज हो जाना चाहिए, इतना हमें प्याज को अच्छे से भूनना है। प्याज का कलर अच्छे से चेंज हो गया है, प्याज सॉफ्ट हो गया है, तब इसमें डाल देंगे एक मीडियम साइज़ का टमाटर कटा हुआ। इसे भी हमने रफली काट लिया है, इसे हमने पीसना नहीं है, बस ऐसे ही कट कर लेना है। ना हमें इसमें प्याज पीसना है और ना ही टमाटर। तो टमाटर को भी हमें अच्छे से भूनना है। टमाटर को गलाने के लिए इसमें डाल देंगे नमक टेस्ट के हिसाब से और साथ में डाल देंगे मसाले भी। तो एक चम्मच भरकर डाल देंगे देगी मिर्च पाउडर और इसमें डालेंगे धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और गरम मसाला पाउडर। वही हमारे घर के बेसिक मसाले जो इसमें यूज़ होंगे, कोई स्पेशल मसाला हमें यूज़ नहीं करना है। बस मसालों को अच्छी तरीके से इसी तेल में भूनेंगे। अगर आपको ज़रूरत लगे तो इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इन्हें अच्छे से भूनिएगा। तब तक भूनेंगे जब तक ये प्याज टमाटर बढ़िया से गल नहीं जाते और एकदम बढ़िया सी ग्रेवी बनकर तैयार ना हो जाए। तो इस तरीके से हमें प्याज टमाटर और मसालों को बहुत अच्छे से भूनना है। जितना अच्छे से भूनेंगे इस तरीके से दबा दबा कर तो प्याज टमाटर अच्छे से गल जाएंगे और इसका टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आएगा, बहुत ही शानदार आएगा। मसाला अच्छे से बन गया है, तब इसमें हम डाल देंगे एक कप के जितना पानी। तो हमें यहाँ पे बहुत ज़्यादा पानी नहीं यूज़ करना है, बस एक कप पानी यूज़ करना, इसे हम उबाल आने के लिए छोड़ देंगे। इधर जो हमने मूली का मिक्सचर बनाया था वो भी एकदम बढ़िया से सेट हो गया है। तो इसका थोड़ा पोर्शन हाथ में लेंगे और इस तरीके से छोटी छोटी टिक्कियाँ जैसी बना लेंगे। बहुत ही सिंपल है, इस तरीके से बना लीजिएगा। अब एक पैन में हम तेल गरम करेंगे, बहुत थोड़ा सा तेल गरम करना है और इन्हें हम सेलो फ्राई करेंगे, हमें इन्हें डीप फ्राई नहीं करना है। इससे ये muli भी अच्छे से पक जाएगी और जो लोग muli नहीं खाते ना, muli की खुशबू नहीं पसंद है, वो लोग भी इस सब्जी को इतने मज़े से खाएंगे, उनको भी पता नहीं चलेगा कि आपने muli ki sabji बनाकर उनको खिलाई है। तो ये देखिए सारी टिक्कियाँ हमने पैन में डाल दी हैं और इन्हें उलट पलट करते हुए दोनों तरफ से फ्राई कर लेंगे। एक तरफ से अच्छा सा कलर आ गया है तो इन्हें पलट देंगे चम्मच की मदद से और उलट पलट करके दोनों तरफ से इन्हें हमें अच्छे से सेक लेना है। इन्हें आप muli के कटलेट के रूप में भी खा सकते हैं, बहुत टेस्टी लगते हैं यार, बिल्कुल समझ में नहीं आएगा कि इन्हें आपने muli से बनाया है। तो ये सारी टिक्कियाँ अच्छे से फ्राई हो गई हैं, बस इन्हें हम निकाल लेंगे तेल से बाहर। गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे क्योंकि ये हमारा ये अच्छे से टिक्कियाँ सारी अच्छे से फ्राई हो गई, कलर भी बहुत ही प्यारा आया है। बस सारी टिक्कियाँ हमने निकाल ली और इधर इतनी देर में ग्रेवी भी अच्छे से बनकर तैयार हो गई, बढ़िया सा उबाल आ गया। सारी ये टिक्कियाँ जो हमने फ्राई की थी वो सारी इसमें डाल देंगे और इन्हें हल्के हाथों से मिला देंगे और बस इसमें लगा देंगे लिड और इसे दो से तीन मिनट के लिए लो मीडियम फ्लेम पे इसे हम अच्छे से पकने के लिए छोड़ देंगे ताकि जो ग्रेवी का फ्लेवर है वो टिक्कियों के अंदर तक बढ़िया से पहुंच जाए। और ये देखिए हमारी बहुत ही शानदार muli ki sabji बनकर तैयार है। ऊपर से डालेंगे हरा धनिया, गरम मसाला भी डाल सकते हैं क्योंकि मैंने पहले ऐड किया था तो आप नहीं डालेंगे। बस इसे चला देंगे। आप इस सब्जी को किसी भी रोटी, पूड़ी, पराठा या फिर चावल के साथ सर्व करिएगा। अगर आपने भी पहले muli ki sabji इस तरीके से नहीं बनाई है तो ट्राई करिएगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, बहुत ही शानदार सब्जी बनकर तैयार होती है। एक बार इस तरीके से ट्राई करिएगा, सभी को बहुत पसंद आएगी और इतने नरम।